Good afternoon friends. तो आप आई होप आप सभी ने जो है जो जिसने भी राजस्थान स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट का एग्ज़ाम दिया है उन्होंने अपनी आंसर की चेक कर ली होगी। गाइज मैंने आपको पहले ही बता दिया था, मेरी पिछली वीडियो आप देख सकते हैं कि मैंने आपको बोला था कि आंसर की हंड्रेड परसेंट जो है वो मंडे को रिलीज़ हो जाएगी, जो रिवाइज्ड है। पहले आंसर की आ चुकी थी, फिर उन्होंने ऑब्जेक्शन मांगे थे और रिवाइज्ड आंसर की जो है मंडे को रिलीज़ हो चुकी है। मैं कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको ऐसी नहीं देता जिससे कि मैं आपको हाफ इन्फॉर्मेशन दूँ या थोड़ी झूठी इन्फॉर्मेशन दूँ। जब तक मुझे पूरा कंफर्मेशन नहीं होता तब तक मैं आपको इन्फॉर्मेशन नहीं बताता हूँ। आप मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं, मैंने बताया था मंडे को फॉर श्योर आपकी रिवाइज आंसर की रिलीज़ हो जाएगी और आपकी जो है रिवाइज आंसर की आ चुकी है। तो आपको क्या करना है अपने सब्जेक्ट वाइज, आपको सबसे पहले गूगल पर टाइप करना है GGTU, तो वहाँ पर आपकी वेबसाइट खुल जाएगी गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी। यहाँ पर जाकर आपको सबसे पहले एग्जामिनेशन जो ऑप्शन है वहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा रिवाइज्ड आंसर की का, ठीक है। यहाँ पर इसको आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप एक बार उत्तर तालिका के जो संबंध में जो निर्देश हैं उनको पढ़ लेते हैं एक बार कि क्या उन्होंने ऑप्शन दिए हैं इससे संबंधित। ठीक है, तो इन्होंने जो है आंसर की जारी करी है। इसमें बोला है विश्वविद्यालय वेबसाइट पूर्व में अपलोड की गई प्रश्न उत्तर उत्तर एक सौ इक्यानवे के अनुसार। तो देखो क्या करना है आपको, सबसे पहले जो पहले आपकी एक जो आंसर की जारी गई की गई थी उसमें आपके क्वेश्चन की सीरीज़ दी गई थी एक, तो आपको क्वेश्चन की सीरीज़ देख लेनी है, ठीक है। उससे आपको पता चल जाएगा किस क्वेश्चन में आंसर चेंज हुआ है और किस में आपको बोनस मिला है, ठीक है। आप बोनस देख लेते हैं। तो मेरा तो देखो जो सब्जेक्ट है वो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। इसमें अगर मैं बात करूँ, मैंने तो ऑलरेडी देखा हो देख लिया है इसका, तो फिर भी एक बार देख लेते हैं। लगभग तीन क्वेश्चन में आपको बोनस मिला है। बोनस का मतलब लगभग दो मार्क्स आपको मिलेंगे। इसके अलावा इसमें क्या हुआ है कि तीन क्वेश्चन में आंसर चेंज हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल एक तो नाइन नंबर क्वेश्चन में आपका आंसर चेंज हुआ है। इसके अलावा थर्टी फोर थर्टी फाइव क्वेश्चन में आपको बोनस मिला है। एटी टू क्वेश्चन में आंसर चेंज हुआ है। वन थर्टी टू क्वेश्चन में आंसर चेंज हुआ है। इसके अलावा नाइन्टी टू क्वेश्चन में आपको बोनस मिला है, मतलब आपको सिक्स मार्क्स तो आपके बोनस के मिले हैं और तीन क्वेश्चन में आपके आंसर चेंज हुए हैं। अभी तक अगर मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा अगर जो बोनस वाला जो ऑप्शन है वो मेरे को लग रहा है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में ही है कि तीन बोनस हैं और तीन के आंसर चेंज हुए हैं। फिर भी आप देख, आपको सिर्फ इतना करना है, आप कमे, आ, आप कमेंट में मुझे अपने मार्क्स बता दीजिएगा तो उससे मुझे आइडिया मिल जाएगा कि लगभग कट ऑफ कितनी जा सकती है इस बार। कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनकी कट ऑफ हमेशा कम रहती है, जैसे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हुआ, इसके अलावा मैथमेटिक्स हुआ, तो इन सब्जेक्ट्स की कट ऑफ हमेशा कंपेरेटिवली कम रहती है, लो रहती है। इसके अलावा अदर सब्जेक्ट्स की बात कर लेते हैं। आप मुझे सब्जेक्ट वाइज अपने मार्क्स और कैटेगरी मेंशन करके सब्जेक्ट बता सक मार्क्स बता सकते हैं। राजस्थानी देख लेते हैं एक बार कि इसमें कितने बोनस मिले। एक बार ओपन हो जाने दीजिए इसको।
अगर यहाँ पर देखें तो इसमें देखो, इसमें सिर्फ एक का आंसर चेंज हुआ है, तीन बोनस मिले हैं, दो के आंसर चेंज हुए हैं, एक बोनस मिला है, मतलब तीन पे बोनस मिल गया, दो के आंसर चेंज हो गए। सबसे ज़्यादा मैं बता रहा हूँ आपको चेंजेस जो हुए हैं वो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटी में हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्शन भी ज़्यादा आए होंगे। देखो यहाँ पर दो क्वेश्चन में एक बोनस है, इसके अलावा एक बोनस यहाँ पर है, इसके अलावा दो क्वेश्चन के आंसर चेंज हुए हैं। तो आप भी बता, आप भी अपना चेक कर लीजिए। और मैंने रिजल्ट का आपको बताया था कि बीस तारीख से पहले रिजल्ट आ जाएगा। पॉसिबिलिटी ये है, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी कि अभी फ्राइडे तक आपका रिजल्ट जो है वो आ जाए, इशू हो जाए, क्योंकि अभी उन्होंने आंसर की तो अपडेट कर दी है। ठीक है गाइस, तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगी तो मैं आपको अपडेट करा दूंगा। आप सिर्फ इतना करना है मेरे सपोर्ट के लिए कि आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन पर जाके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊँ उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाए। तो ये आपको करना है। प्लस इसके अलावा आप अपने जो मार्क्स हैं वो कमेंट कर दीजिएगा, जिससे मुझे आइडिया मिल जाए, कट ऑफ का बेसिक डिसाइड हो जाए। तो फिलहाल के लिए इतना ही guys, thank you so much and have a great day.